अगले 15 दिन में आप देखोगे प्रॉपर्टी डिलर सडकों पर देखकर बागेंगे मेरे से ये दैशत पैदा करूँगा जिसने रिजिस्टी करवाई उसके पास उस डिलर का नंबर भी होगा कॉंटेक्ट नंबर उस डिलर का नाम भी होगा उस डिलर का एड्रस भी होगा मेरे को दे दे मेरी जिम्मेवारी अगले 15-20 दिन में उनके गेंस्ट कारवाई ना होई तो मैं RS बाठ डिटीपी नहीं हूँ आप तो कह रहे हैं भी बार बार मैं कोई वोड नी चपकाने आऊंगा किसी पीएन के हाथ मेरे को नोटिस तो भी जवाते सर जी नमस्कार में हूं में एक शर्व हो और इस वक्त आप ये लाइफ तस्वीरे देख रहे हैं हरयाना के करनाल से करनाल में लगातार पीला पंजा चलने की कारवाई जारी है और ऐसे में आप देख सकते हैं ये एक निर्मान धीन मकान है अंडर कंस्ट्रक्शन मकान है जिसे अ पूरा मकान की दिवारे यहां पर नीचे गिराई जा रही है मेरी आफ सभी लोग सी यह अपिल के जो विलो इस ख़बर को इस वीडियो को देख रहे हैं से साथ की साथ जरूर शेयर करें दो-दो जैसी वीज आपको यहां पर देखने को मिल रहे होंगी इस तरफ से भी पी कि और पूलिस की टीम मौके पर और लोगो की घीड़ आपको देखने को मिल रहे हैं उस तरफ हुझाव है wesुझा सफे जयादा लोग ही कथा हो चुक है और किस कौन जी जगह है कि बसंत बाड रांके बनारे नहीं है यह आपकी जगह है आपका बंद्र था मतान बंद्र था हाँ जी है घुकम चंद है जिस से मैं ने लिया उसकी आजी आपने कितने में लिया तो महिने पेले जी इतने में 15 लाग का घर बना रहे हूँ भी आपकर आज तोड़ा जारा को नोटिस वगड़ा दिया था आपको इस कौई नोटिसमाइ отнош नहीं की जिसे मैंने में लिया है उन्हों इसे를 कर वाई है और ऐसे में 15 लाग में हाली में लिया है इंहों पर मंठाओ बनाय जा रहा था और आंसल बीना किसीक्षी की उनका यह मकान तोड़ा जा रहा है मकान तोड़ा जारे जो की इनका कहना है और परिवार के लोग भी आज काफी जादा दुखी होंगे देखिए क्योंकि मकान बनाना किसी सपने से कम नहीं होता और सपने जब टूटते है तो दिल टूटता है और ऐसे में आप देख सकते हैं जिननोंने पंदरा लाख में पंदरा लाख में ये पूरी जगा ली और मकान बना रहे थे, ऐसे में उनका काफी ज़्यादा नुकसान हो गया, इस सरफ भी आप देख सकते हैं काफी सारे लोग यहां पर एक अठा हो चुके हैं, लोगों से भी हम बात करेंगे, क्या नाम है आपका, क्या आपका, क्या पार्श आप पहले तो टेक्स ले दी है रिजिट्री करने का, फिर बादमीन को गेर भी रहे रिए इतना पैसे ले लेकर रिजिट्री पहले निगी, बिना उसके कलतीने कामा कि यह बचंथ भी हार तो 16 नमबर तक है नहीं मैं वसंदे बारस्यला का तोड़ा, कि आपनी जाते हैं और यह बादमीन का तो इस अब दूंतिक का विजिट्री आप बबी निचे गिरा जा रहे और ऐसे में तो का इंटों का भी नुकसान हो रहा है जिनका मकान यहां पर बिन रहा था हो रहा है और जो किया नाम है आपका आपका हमारा नाम पवीता है जी आप देख सकते हैं कि औरते हैं आसपास की काफी हभुग भी हैं और तकलीफ में भी हैं क्योंगे इनका मकान बन रहा है और यह देखिए होगा हुआ है अगया ओक अजय पारा घर पडिविधा इस एक जा यह उसे शामा कर भीपोर्ट कि पार ले लो जब है कि अन्य ने लिया तो ले जरा हूंने पालार कर लंगड़ कि आपाई से रहा है यह जगह यह ना प्रूब्ड है कैसे यह तो मेर पता निदमा ना आ यह पर इसके बारे में जानकारी नहीं है लेकिना जिन्हों ने ये जगह लिए और जो मकान बना रहे थे उन्होंने का सर जिनकी ये जगह थी 15 लाख में उन्होंने ये जगह ली थी और उन्होंने का कि हमें कोई नोटिस भी नहीं दिया गया पहले देखें ऐसे ये वो कॉलनी जिसके उपर पहले शोकॉस भी आरो भी है मैं आपके माध्यम से यही कहना चाहूंगा कि अब जिस लेवल पर हमने नुकसान किया अगर ये मकान अंडर कंस्ट्रक्शन छट डल जाती तो भी तूटता तो मैं यही चाहता हूं कि जी लोग जो है अभी जो सर्वे उपर गया है तीन चार मिने रुकें और बाकी गरीब का नुकसान करने के लिए नहीं हमाएं आप सरकार उसके ओपर फैसला लेने वाली है अगर लोगों को पेशन्स रखनी बड़ेगी तीन चार मिन्हें में कोई फैसला होगा तो रुकें अब आप रुको भी ना और आपका कारवाई भी ना हो तो मैं अपनी सीट पर बैठा हूं मैंने अपने कारवाई के लिए तो लग सेवन टू का नोटिस है अगर मैं यही मानता रहूं कि हर कोई जगा एक अंदर कंस्ट्रक्शन डीपीसी बनाएं और मैं अपने हरोई नोटिस लाके चपकाऊं तो फिर तो होगी कारवाई वर तो सारा करनाल आप ऐसे लीगल डेवल्प कर दो अगर हमने करनाल को अच्छा लेकिन अंडर कंस्ट्रक्शन टूटेंगे लोग हमारे साथ दें तो बैटर है नहीं दें तो देखो यह तोड़फोड होएगी विल्डरों के उपर बिल्कुल सकती से कारवाई होएगी मैंने कल पांच प्रॉपर्टी डिलर के ऑफिस तोड़े हैं और आने वाले समय में अगले पंदना दिन में आप देखोगे प्रॉपर्टी डिलर सडकों पर देखकर बागेंगे मेरे से यह दैश्यत पैदा करूंगा कि प्रॉपर्टी डिलर जो माफिया है इनको बिल्कुल खतम करना है करना से और जब तक मैं हूँ मैं पूरी कोशिश करना है सामने खड़े कुछ बात करनी है सर जी मैं चाहता हूँ सरकार का कोई मतलब वो होता है सरकार के उसमें सिदान्त में क्या लिखा हुआ है एक बेकसूर निमरना चाहिए बहले सोक जूरवार चूट जाएं आप एक नोटिस तो दे सकते हैं मेरे को किसी ने भी कोई आप तो क कंस्ट्रक्शन करने रुकें सरकार को फैसला लेकर नक्षा पास कराओ बनाओ अपरूड के इसाब से बनाओ आपको डेफिशेंट इंफ्रस्ट्रक्चर भी देगी सरकार दूसरी बात नोटिस जो है देखो इनको बता है कि मैं अवैद कॉलनी में बठाओ और यह तूट सक मतलब यही चाते हैं कि पहले डंडा चले हम बताएं और फिर वो रुकें ऐसा नहीं है आपको भी उतना ही सकर्थ होना पड़ेगा जितना हम है अब इनका यह कहना है कि इनका नुकसान हुआ है जल्द सरकार को मैं एक चठी लिख रहा हूं मेरा यह मानना है कि अगर किसी ग स्ट्रक्शन है जो कूछ है कमर्शल है तो देखो कमर्शल तो टूटेगा आप यह जो रोड है इस रोड को सरकार ने चौड़ा करने की अगर सोच रखी है तो यह जो दुकाने बना दी जो बेच दी यह कहां जाएंगे तो इसलिए सड़क के उपर अभी आप इस सड़क के अब जाएंगे जो इनने कहीं बिल्कुल से सहमत हैं अवाद कलोनियों में कंस्ट्रक्शन ऐसे नहीं होनी चाहिए और अवाद कलोनी किसी ने किसी क्लोनाइजरों को क्यों नहीं कठा करते वहाँ पर जिन्होंने कलोनिया काटी है उन पर एक्षन क्यों नहीं लेते उन पर गरिबाद में तुबस जाएंगे ना तो पहले उन पर एक्षन होना जी फिर यह मकान टूटने के मेरे यह राए मैंने एक सजेशन बॉक्स लगा रख है एक सजेशन dtp.gmail.com email id जनरेर कर रखी है मुझे करनाल के सारे प्रॉपटी डीलरों के मोबाइल नंबर और एड्रस जिन्नों लोगों ने ब्याना किया है जिसने रिजिस्टी करवाई उसके पास उस डीलर का नंबर भी होगा contact नंबर उस डीलर का नाम भी होगा उस डीलर का एड्रस भी होगा मिर को दे दे मेरी जिम्मेवारी अगले 15-20 दिन में उनके गेंस्ट कारवाई ना होई तो मैं RS बाठ डीटीपी नहीं हूँ अब यहां तक आहीं गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए के बैल आइकन को जरूर दबाए ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक